Bihar के गोपालगंज से बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल यहां पर मिट्टी खुदाई के दौरान भगवान vishnu की प्राचीन मूर्ति मिली है। यह मूर्ति अष्टधातु की बताई जा रही है। फिलहाल पुलिस ने इस मूर्ति को अपने कब्जे में लेकर इसे जांच के लिए पुरातत्व विभाग को भेज दिया है। मूर्ति मिलने का यह पूरा मामला गोपालगंज जिले के बरौली थाना क्षेत्र के मोहनपुर गाँव का है। बताया जा रहा है कि रेलवे लाइन के किनारे जे सी बी से मिट्टी की खुदाई की जा रही थी और इसी दौरान भगवान vishnu की यह मूर्ति मिली है। यह मूर्ति जमीन के पंद्रह फीट अंदर थी, जहाँ जे सी बी द्वारा खुदाई के दौरान यह मूर्ति मिली। मूर्ति मिलने की सूचना जैसे ही लोगों को मिली, लोग खुदाई वाली जगह पर पहुंच गए और यहां पर बड़ी मात्रा में लोग इकट्ठा हो गए। भगवान vishnu की मूर्ति मिलने पर लोग भगवान vishnu के जयकारे लगाने लगे। करीब चार फीट की यह मूर्ति काले रंग की खंडित प्रतिमा बताई जा रही है, जिसके दोनों दाहिना हाथ आधा कटा हुआ है। वहीं ग्रामीणों ने वर्षों पुरानी अष्टधातु की मूर्ति मिलने की बात कही है। देखने में यह मूर्ति काफी कीमती और अष्टधातु की लग रही है, लेकिन फिलहाल कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि जांच के बाद ही चीजें स्पष्ट हो पाएंगी। चर्चाओं के अनुसार अगर यह मूर्ति सचमुच ही अष्टधातु की है तो अनुमानतः इसे मूर्ति तस्करों ने वर्षों पहले जमीन में गाड़ा होगा, जो किसी न किसी मंदिर से चुराया गया होगा या फिर कुछ और बात भी हो सकती है। बता दें कि बिहार के गोपालगंज में भगवान vishnu की मूर्ति मिलने की खबर इस समय बिहार में चर्चा का विषय बनी हुई है और लगातार लोग इसको लेकर चर्चा कर रहे हैं। Team South Block Digital.